Hello guys, welcome to Unacademy. मैं हूं Aniket Aggarwal and daily current affairs में आज हम जिस स्कीम को डिस्कस करने वाले हैं वो है YUKTI 2। तो आपको पता है गवर्नमेंट स्कीम्स प्रीलिम्स और मेंस दोनों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लस ये फॉडर पॉइंट की तरह काम करती हैं आपके एसेज में, तो आप इन स्कीम्स को कोट कर सकते हो जिससे कि आपके अच्छे स्कोरिंग आएगी एग्जाम्स में। तो YUKTI स्कीम को हमने देखना है। YUKTI एजुकेशनल स्कीम है, YUKTI 2.0, it is a platform for higher education institutes. इसको हमने देखना है। जी एस टू का पार्ट है, गवर्नमेंट पॉलिसीज की बात करता है, ह्यूमन डेवलपमेंट की बात करता है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा कि आप लाइक कीजिए इस वीडियो को, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। साथ ही आप मुझसे Telegram पे जुड़ सकते हैं। मेरा Telegram ग्रुप है स्टडी टाइम वाई टी और मेरा Telegram चैनल है अनिकेत सर और ये Unacademy का Telegram चैनल है। ये Unacademy का समिट 2020 हो रहा है, इसके बारे में कुछ जानकारी है जो 3 दिन 26, 27 और 28 जून को आपको 56 टॉक्स और पैनल डिस्कशंस होंगे, जिसके अंदर 56 आइकॉनिक स्पीकर्स आएंगे, जैसे कि आपके शशि थरूर जी हो गए, किरण बेदी जी हो गई, कपिल देव, एक्स प्रेसिडेंट हमारे प्रणब मुखर्जी, राजकुमार राव, जयराम रमेश जो कि इकोनॉमिस्ट भी हैं और एमपी भी हैं, एंड इसी तरीके से और बड़ी-बड़ी हस्तियां जो हैं वो आप लोगों को जो है मार्गदर्शन करेंगी। तो ये बहुत अच्छा इंटरैक्टिव आपका सेशन होने वाला है, इसको आपको ज़रूर अटेंड करना चाहिए। एंड सबसे बड़ी बात, ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो आपको डायरेक्टली Unacademy की साइट पे जाके इसके लिए रजिस्टर कर सकते हो। इस सेशन को लगाने के बाद आपको पता चलेगा कि आपको यूपीएससी क्यों करना चाहिए, किस तरह से आप प्रिपेयर कर सकते हो और Unacademy किस तरह से आपकी हेल्प कर सकता है। और इसके जो कुछ पॉइंट्स हैं वो हम वीडियो के एंड में भी देखेंगे। एंड इसके बाद आप किस तरह से लीडर बन सकते हैं, अगर आप फेल हो गए हैं तो आप आफ्टर फेल फेलियर को एज अ स्टेपिंग स्टोन कैसे ले सकते हो, एक सीढ़ी की तरह उससे आगे कैसे बढ़ सकते हो। एंड इसके अलावा भी 34 के करीब आपकी वर्कशॉप्स और डिस्कशंस होंगी, तो बहुत ही इंटरैक्टिव और बहुत ही अच्छा आपके लिए एक्सपीरियंस रहे। The Ministry of Human Resource Development has launched an initiative called YUKTI 2.0 to help systematically assimilate technologies having commercial potential and information relating to incubated startups in higher educational institutions. तो बेसिकली MHRD की ये स्कीम है, Ministry of Human Resource Development की। इसको याद रखना है आपने किसकी स्कीम है, क्योंकि डिपार्टमेंट, अ, या आपसे मिनिस्ट्री इस तरह के क्वेश्चंस यूपीएससी अक्सर पूछ लेता है। तो कहाँ की स्कीम है ये? Ministry of Human Resource Development MHRD की स्कीम है YUKTI 2.0। और ये क्या करती है? ये कमर्शियल पोटेंशियल की जो भी टेक्नोलॉजी है उसको इंक्यूबेशन में स्टार्टअप के अंदर इस्तेमाल करती है। तो स्टार्टअप्स को बेसिकली प्रमोट किया जाता है। तो YUKTI 2.0 is an extension to YUKTI, Young India Combating Covid with Knowledge, Technology and Innovation. तो YUKTI स्कीम ओरिजिनल जो आई थी वो किस लिए आई थी? यंग इंडिया कॉम्बैटिंग कोविड, यानी कि यंग इंडिया की जो पॉपुलेशन है वो कोविड को किस तरह से इनोवेशन से, अपनी नॉलेज से या अपनी टेक्नोलॉजी से ख़त्म करेगी, रोकेगी, उसके ऊपर स्कीम बनी थी। तो उसी का ये 2.0 आप कह सकते हो एक्सटेंडेड वर्जन है, एक्सटेंशन है, which includes, uh, which was launched to identify the ideas relevant to COVID pandemic. तो इसके अंदर हम आइडियाज़ को एक्सप्लोर कर रहे थे जो जो कोविड के लिए इस्तेमाल किए जा सकते हैं।
क्रिएशन ऑफ अ डाटाबेस, तो इसके अंदर हम क्या-क्या की पॉइंट्स देखने को मिलते हैं, हमें क्या कुछ इसमें देखने को मिलता है। तो एक तो सबसे बड़ी बात है कि एक डाटाबेस बनाते हैं। The ministry has invited students, faculty members यानी कि teachers and startups and other stakeholders of higher education institutions to register on the YUKTI portal and share technologies and innovation. तो आपकी जो भी टेक्नोलॉजी है, जो भी आपके दिमाग में स्कीम है, आइडिया है, कोई भी चीज़ है, आप उसको यहाँ पे जाके शेयर कर सकते हो। इस शेयरिंग से क्या होगा, एक डाटाबेस तैयार होगा एंड उसके अंदर जो मोस्ट वायबल स्कीम्स होंगी उनको चुना जाएगा और उनके लिहाज से काम किया जाएगा ताकि कोविड के पैंडमिक से हम छुटकारा पा सकें या उसमें हम क्या-क्या और चीज़ें कर सकते हैं अगर हमें कोविड के साथ जीना भी पड़ जाए तो। Importance of database. Database shared will showcase to investor community such as businessmen. Businessmen को दिखाया जाएगा, फार्मर्स को दिखाया जाएगा, इंडस्ट्रीज को दिखाया जाएगा and students will be able to sell their ideas. और अल्टीमेटली जो स्टूडेंट्स हैं, अगर उनका कोई आइडिया किसी बिजनेसमैन को पसंद आ जाता है एंड सो ऑन, तो उनको एक अपॉर्चुनिटी मिलेगी इस चीज़ को इस्तेमाल करने की। However, preliminary innovations won't be showcased in YUKTI 2.0, but only those which has commercialization potential. तो इसके अंदर ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जिनका कोई कमर्शियल वैल्यू है, जिसको कमर्शियलाइजेशन किया जा सकता है, कमर्शियल करके बेचा जा सकता है, उन्हीं चीज़ों को यहाँ पे दिखाया जाएगा। सभी को यहाँ पे नहीं दिखाया जाएगा। जो कोई छोटी सी इनोवेशन हो या एक स्टार्टिंग स्टेज पे कोई आइडिया हो, बडिंग आइडिया हो, उन चीज़ों को यहाँ पे हम नहीं दिखाएंगे। It will provide a clear picture of the state of innovation ecosystem of the higher educational institutions. तो ये हमारे हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस के अंदर जो भी इनोवेशंस चल रही हैं, क्या-क्या इसमें इकोसिस्टम हमारे पास प्रेवलेंट है, क्या कुछ हम कर सकते हैं, क्या कुछ हम नहीं कर सकते, ये सारी चीज़ें यहाँ पे हमें देखने को मिलेगी एंड इससे काफ़ी ज़्यादा लाभ होगा बिजनेस फ्रेटर्निटी को, फार्मर्स को and other sectors of economy को। It will help government to identify bottlenecks, यानी कि प्रॉब्लम्स को आइडेंटिफाई कर पाएगी government and formulate appropriate policies to strengthen and innovation the ecosystem in the country. तो बेसिकली गवर्नमेंट जो है इसको अंदर जो भी प्रॉब्लम्स हैं, बॉटलनेक्स हैं, उसको रोक पाएगी, फॉर्मुलेट कर पाएगी हर तरह की पॉलिसीज को, और इनोवेशन सिस्टम से हम जो अपनी प्रॉब्लम्स हैं उनका सोल्यूशन ढूंढेंगे। तो हमने एस टी आई पॉलिसी को भी पढ़ा था अभी recently, scientific technology and innovation, तो उसको भी हमने इसीलिए प्रमोट किया था। तो इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो मैंने बनाया हुआ है, तो वो आप देख सकते हो। एंड अगर वो अभी तक पोस्ट नहीं हुआ तो आजकल में वो पोस्ट भी कर दिया जाएगा। Further it will offer solutions to the problems faced by the country. तो और जो भी प्रॉब्लम्स हो रही हैं कोविड के कारण, उन सभी के लिए भी ये सोल्यूशंस हमें देने का काम करेगी। In line with the Atmanirbhar Bharat, तो हमारी जो आत्मनिर्भर भारत स्कीम आई है उसके भी ये कहीं ना कहीं इन लाइन है, तो वहाँ पे भी हमें चीज़ें देखने को मिलेंगी। For example YUKTI 2.0 will also help in fostering culture of innovation and entrepreneurship in academic institutions. तो अभी जो हमारे अकेडमिक इंस्टीट्यूशंस हैं वो बहुत ज़्यादा थ्योरेटिकल फोकस्ड हैं, थ्योरी को पढ़ाने में जोर डालते हैं, लोग भी रट्टे को जोर डालते हैं। उसको हम एंटरप्रेन्योरशिप और इनोवेशन में लेके जाएंगे ताकि लोग अपना काम शुरू कर सकें, अपनी स्किल्स बढ़ा सकें, कोई नई चीज़ जो है उसको डेवलप कर सकें।
Other initiatives to boost innovations, और क्या क्या हमने किया है इनोवेशन को बढ़ाने के लिए? इंस्टीट्यूट ऑफ एमिनेंस IOE, ये आपने देखा था लास्ट ईयर भी हुआ था। सो, इसके अंदर 10 जो इंस्टीट्यूशंस थे वो पब्लिक हमने लिए थे और 10 हमने प्राइवेट लिए थे। सो इंस्टीट्यूशंस ऑफ एमिनेंस को हमने रिकॉग्नाइज किया था। In this scheme the government scheme to provide regulatory architecture for setting up and upgradation of 20 institutions, 10 from public sector and 10 from private sector as world class teaching and research institutions. तो इसमें एक अपग्रेडेशन होना था आपका आर्किटेक्चर का, टेक्नोलॉजी का, जिससे कि 10 प्राइवेट और 10 सरकारी इस तरह के इंस्टीट्यूशंस बन जाएं, वर्ल्ड लेवल के इंस्टीट्यूशंस बन जाएं, जहां पे best of the best teachers पढ़ाएं, वर्ल्ड क्लास टीचिंग हो और बेस्ट रिसर्च वहां पे आपको फैसिलिटीज मिले ताकि नई इनोवेशंस की जा सके। Various amendments have been made in the Prime Minister's Research Fellowship Scheme to boost search in the country. इसके अलावा जो आपकी Prime Minister's Research Fellowship Scheme है उसके अंदर भी चेंजेस लिए गए हैं ताकि रिसर्च को बढ़ाया जा सके। फेलोशिप का मतलब यहाँ पे आपको समझना होगा फेलोशिप क्या होता है। तो basically it is like a stipend. तो कोई भी बंदा अगर सपोज करो जैसे आप यूजीसी का एग्जाम क्लियर कर देते हैं तो उसके अंदर दो कट ऑफ्स आती हैं, एंड अगर आप उसमें जेआरएफ वाली कट ऑफ को क्लियर कर लेते हो तो आप जूनियर रिसर्च फेलो बन जाते हो। इसके अंदर आपको एक अमाउंट मिलता है, स्टाइफन मिलता है ताकि आप अपनी रिसर्च जारी कर सकें। तो बेसिकली आप रिसर्च करेंगे और सरकार आपको पैसा देगी। तो एक किस्म से रिसर्च को बढ़ावा देने के लिए है कि आपको भी इमीडिएटली सपोज करो कोई गरीब है, उसके पास पैसा नहीं है रिसर्च पे लगाने के लिए, या उसको जॉब की ज़रूरत है, उसकी शादी हो गई है, बच्चा हो गया है एंड सो ऑन, तो उसको पैसे की तंगी है तो वो रिसर्च नहीं कर सकता। तो उस चीज़ को कंपनसेट करने के लिए सरकार आपको पैसा देती है। आप इस एग्जाम को क्लियर करिए, सरकार आपको पैसा देगी और उससे रिसर्च को हम बढ़ाएंगे। तो इसी तरीके से प्राइम मिनिस्टर की जो रिसर्च फेलोशिप स्कीम है उसके अंदर भी जो हमने अमाउंट है उसको बढ़ाया है, किस किस बंदे को मिल सकता है उसको बढ़ाया है, ताकि मैक्सिमम लोगों को हम रिसर्च में डाल सकें। Through Atal Innovation Mission, the government has established Atal Tinkering Laboratories ATLs in schools across the countries. इसके अलावा हमने अटल टिंकरिंग लेबोरेटरीज बनाई है स्कूल्स के अंदर। The objective of the scheme is to foster curiosity, creativity and imagination in young minds, ताकि जो हमारे यंग बच्चे हैं उनके मन में क्यूरियोसिटी आए साइंस के प्रति, क्रिएटिविटी आए, इमेजिनेशन आए और वो अपनी स्किल्स को इस्तेमाल कर सकें और आगे जाके रिसर्च में जा सकें। And inculcate skills such as design in the mindset, computerization, uh, computer, computational thinking, adaptive learning and physical computing and so on. तो ये सब चीज़ें उनके अंदर आएंगी, नई स्किल्स आएंगी, क्यूरियोसिटी बढ़ेगी, रिसर्च में जाएंगे, साइंस में जाएंगे, जिससे के अंदर इंडिया का इनोवेशन इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ेगा। So with this we have completed the topic. I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। Thank you for watching. Prices आप देख सकते हो, अगर आप 24 मंथ्स का प्लान लेते हो तो आपको 67% डिस्काउंट मिल जाता है एंड एडिशनल 10% डिस्काउंट मिल जाएगा यूजिंग the code ANI7, तो आपका टोटल अमाउंट 57,600 बनता है। एंड सिमिलरली अगर आप 12 मंथ्स का प्लान लेते हो तब आपको 54% डिस्काउंट मिल जाता है, प्लस आपको 10% एडिशनल डिस्काउंट मिलेगा using the code ANI7।
अब आपको ये प्लान क्यों अडॉप्ट करना चाहिए उसके बारे में कुछ एडवांटेजेस देख लेते हैं। तो देखिए, सबसे पहली जो चीज़ है वो है कि आप अपने favourite teacher से सीख सकते हैं। तो इसके अंदर कोई Teachers के ऊपर बंदिश नहीं है। बहुत बार ऐसा होता है कि आप ऑफलाइन कोचिंग में जाते हैं और आपको वहाँ पे पॉलिटी पढ़ाने वाले सर जो हैं वो अच्छे लगते हैं और उनका पॉलिटी आपको समझ में भी आता है, लेकिन हो सकता है इकोनॉमिक्स या हिस्ट्री या कोई और सब्जेक्ट है जो आपको नहीं समझ में आता या आप उन टीचर से नहीं समझना चाहते, किसी और टीचर से पढ़ना चाहते हैं, तो उस केस में आपको एक्स्ट्रा खर्चा करना पड़ता है, कहीं और जाना पड़ता है। लेकिन Unacademy प्लस में ऐसा नहीं है, आपको जिस भी टीचर से जो सब्जेक्ट समझ में आता है आप उससे वो पढ़ सकते हैं। तो आपने ए सब ए टीचर से सपोज कीजिए पॉलिटी पढ़ा, आपको अच्छा लगा, लेकिन ए टीचर का ज्योग्राफी आपको अच्छा नहीं लगा, तो आप किसी और बी टीचर के पास जाकर भी वो सब्जेक्ट को पढ़ सकते हैं और उसमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि आप कितनी मर्जी बार Teachers को स्विच कर सकते हैं। अपने हिसाब से जो आपको बेस्ट कॉम्बिनेशन ऑफ Teachers लगता है आप उनके जो लेक्चर्स हैं वो देख सकते हैं और अपना सिलेबस घर बैठे-बैठे आराम से पूरा कर सकते हैं। सेकंड, यहाँ पे आपको डेडिकेटेड डाउट क्लियरिंग सेशंस मिलते हैं, तो यानी कि आपके सारे डाउट्स जो हैं वो टू द पॉइंट बिल्कुल साथ के साथ ही निपटारा कर दिया जाता है। तो निप इन द बड हो जाता है, ताकि कोई भी डाउट ऐसा ना हो जो लिंगर ऑन करता रहे और बाद में आपको प्रॉब्लम क्रिएट करे, रिवीजन के टाइम पे आपको प्रॉब्लम आए, तो आपके सारे डाउट्स को स्पेसिफिक सेशंस के अंदर कंप्लीटली कवर कर दिया जाता है। अगेन, जो बहुत बार आपकी ऑफलाइन क्लासेस हैं उसमें ऐसा नहीं हो पाता क्योंकि बच्चे बहुत ज़्यादा होते हैं, लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पे आपका क्लियरिंग डाउट सेशन चलता रहेगा, आपके डाउट्स जो हैं वो क्लियर होते रहेंगे। उसके बाद आपको एक ही Subscription के अंदर मल्टीपल जो courses हैं वो मिल जाते हैं और आपको Unlimited Access मिल जाता है पूरी Unacademy लाइब्रेरी का। तो सपोज़ कीजिए आप पीसीएस की भी तैयारी कर रहे हैं एंड IAS की भी तैयारी कर रहे हैं। अब IAS के बीच में आपके यूपी पीसीएस का एग्जाम निकल आता है, तो उस टाइम पे आपको यूपी पीसीएस के लिए कोई स्पेसिफिक courses देखने हैं, स्पेसिफिक लेक्चर्स देखने हैं, तो आप वो भी इसी Subscription के अंदर देख सकते हैं। तो एक ही Subscription आपको अलग अलग एग्जाम्स की तैयारी बेसिकली करा रही है, तो एक ही Subscription से आपको बहुत कुछ मिल जाता है। तो अगेन, अगर आप अच्छे से इसका फ़ायदा उठाएँ तो आप मल्टीपल एग्जाम्स भी क्रैक कर सकते हैं और जो आपकी बेस्ट जो आपको जॉब लगती है आप उसको रख सकते हैं। तो एक ही Subscription में आपको बिना डबल पैसे खर्च किए आपकी अच्छे से सारी तैयारी हो जाती है। एंड अगेन घर बैठे बैठे, क्योंकि घर बैठे बैठे एक बहुत बड़ा कंफर्ट है और आपके बहुत सारे पैसे बचते हैं, क्योंकि आप देखिए अगर आप ऑफलाइन कोचिंग में जाते हैं तो आपका एक तो आने जाने का खर्चा लगता है उसमें, उसके बाद कई बार पार्किंग फ़ीस लगती है, उसके बाद अगर आप किसी दूर अपने आप गांव में रहते हैं या आपके शहर के आसपास कोई कोचिंग नहीं है तो आपको जाके रहना पड़ता है, उसमें आपका मंथली एक्सपेंडिचर बहुत बढ़ जाता है, आपका खाने का, रहने का और अन्य चीज़ों का खर्चा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो वो सारे के सारे आपके खर्चे इसमें दूर हो जाते हैं। उसके बाद यहाँ पे Real-time interaction है Teachers के साथ, तो ऐसा नहीं है कि वीडियोस चल रही हैं तो आप टीचर से बातचीत नहीं कर सकते या उनसे जुड़ नहीं सकते, बल्कि यहाँ पे आपका जो कनेक्ट है वो अच्छे से होता है। आप लाइव चैट के अंदर क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, टीचर साथ के साथ आपको एक्सप्लेन कर सकते हैं। उसके बाद आप पर्सनलाइज doubt sessions ले सकते हैं जिसके अंदर आप टीचर से बात कर सकते हैं। तो Teachers के साथ आपका इंटरेक्शन जो है वो पूरा अच्छे से रहेगा, जैसे कि आपका ऑफलाइन क्लासेस में रहता है। तो आप इस चीज़ को तो बिल्कुल मन से निकाल दीजिए कि Teachers के साथ इंटरेक्शन नहीं हो पा रहा या डाउट्स जो है वो बच जा रहे हैं, डाउट्स क्लियर नहीं हो पा रहे।
इसके अलावा आपको यहाँ पे अनलिमिटेड टेस्ट सीरीज़ मिलेगी। तो एग्जाम से पहले सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि आपने कितने टेस्ट किए, क्योंकि जितने टेस्ट किए और स्पेशली जो हम टेस्ट में गलत करते हैं चीज़ें वो हमें ज़रूर याद रह जाती हैं। तो इसलिए टेस्ट के अंदर की जो गलतियाँ हैं वो आपकी बार बार रिवाइज होंगी। तो आपको अलग से टेस्ट सीरीज़ के लिए कोई पेमेंट नहीं करना, इसके अंदर आपके अनलिमिटेड टेस्ट सीरीज़ रहेंगी जिसको आप ज्वाइन कर सकते हो। इसके अलावा हर क्लास के आपको पीडीएफ नोट्स मिलेंगे एंड पीडीएफ भी आपको दोनों तरह से मिलेंगे, एनोटेटेड और बिना एनोटेटेड। तो अगर प्लेन सपोज कीजिए आपने कोई एमसीक्यू का कोर्स लगाया और उसके अंदर आपने प्लेन पीडीएफ फाइल ले ली, तो आप बाद में उसको खुद से प्रैक्टिस कर सकते हो कि आपको कितने क्वेश्चंस याद हो गए। एंड बाद में आप उसे अनएनोटेड जो एनोटेटेड है जिसमें टीचर्स ने आपको आंसर्स और रीजंस वहाँ कराए हैं उसके साथ मैच करके देख सकते हो कि आपकी रीजनिंग कितनी करेक्ट थी। तो इस तरीके से आपकी एमसीक्यूज़ की प्रैक्टिस बहुत अच्छी हो जाती है। प्लस आपको जो थ्योरेटिकल चैप्टर्स हैं उनके भी हर एक चैप्टर के हर एक वीडियो के पीडीएफ नोट्स दिए जाते हैं। इसके अलावा आपका फुल सिलेबस कवरेज होता है। बहुत बार बच्चे ऐसे भी होते हैं जो कहते हैं कि हमारा जो सिलेबस है वो अधूरा रह गया, सर ने एनसीईआरटीज नहीं कराई या कुछ नहीं कराया, कुछ ना कुछ किसी ना किसी कोचिंग पे कुछ रह जाता है। तो बहुत सारी कोचिंग्स जो है वो कंप्लीट भी करा देती हैं, लेकिन कुछ बच्चों का रह जाता है। लेकिन Unacademy पे आपको पूरा पाठ्यक्रम कराया जाएगा, पूरा सिलेबस आपका कवर किया जाएगा। एंड इसके अंदर एक और एडवांटेज है वो ये है कि अगर आपको लगता है किसी टीचर ने कोई टॉपिक मिस कर दिया या कोई टॉपिक आपको ठीक से समझ नहीं आया, तो आप वो स्विच करके दूसरे टीचर का सेम टॉपिक सर्च कर सकते हो, देख सकते हो। उसके अंदर भी आपको कोई रोक नहीं है, कोई आपके एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं है। एंड लास्टली आप सभी वीडियोस को डाउनलोड कर सकते हो और ऑफलाइन भी देख सकते हो। ये अगेन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, स्पेशली उन लोगों के लिए जो कि किसी रिमोट एरिया में रहते हैं या फिर किसी भी रीज़न से वहाँ पे इंटरनेट की रिसेप्शन अच्छी नहीं आती। जैसे सपोज करो अभी साइक्लोन वगैरह आ गया था, तो इंटरनेट रिसेप्शन जो थी बहुत सारे एरियाज़ में इंडिया में, वो कोस्टल एरियाज़ की तरफ वो काफ़ी ज़्यादा डाउन हो गई थी। उस केस में अगर आपने सब कुछ डाउनलोड करके रखा हुआ है तो आपका सिलेबस, आपकी पढ़ाई नहीं रुकती और आप साथ के साथ उन चीज़ों को रिवाइज़ कर सकते हो, उन चीज़ों को देख सकते हो और आपका जो पढ़ाई का नुकसान है वो कहीं ना कहीं अवॉइड हो जाता है। प्लस आपका डाटा भी बचता है। तो अगेन क्योंकि आप बार बार अगर चलाओगे तो आपका डाटा यूज़ होगा, तो उस केस के अंदर आप एक बार ऑफलाइन सेव करके रख लोगे तो उसे जितनी मर्जी बात आप रिपीट पे चला सकते हो और ऑफलाइन सारी की सारी वीडियोज़ को देख सकते हो। तो ये अगेन एक बहुत बड़ा एडवांटेज होता है। तो ये कुछ एडवांटेजेस मैंने बताया आपको क्यों ज्वाइन करना चाहिए Unacademy प्लस। अगर आपको लगता है कि Unacademy प्लस का सब्सक्रिप्शन अच्छा है, आप हमारी वीडियोस देखते हो, हमारी क्वालिटी देखते हो, तो आप ज्वाइन करेंगे तो आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा using the code A N I seven. तो इस कोड से आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा, तो आपका जो नेट अमाउंट है वो काफ़ी कम आ जाता है। और मैंने आपको शुरू में भी जैसा बताया था, अगर आप दो साल का सब्सक्रिप्शन इकट्ठे ले लेते हो तो आपको सेवेंटी फाइव परसेंट तक डिस्काउंट मिल रहा है और plus ten percent extra discount भी मिल रहा है using the code A N I seven. तो अगेन ये बहुत अच्छी डील है अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। सो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। Thank you for watching this video and have a nice day.